स्री नगर के लाल चौक पर कांग्रेस की भारत जोरो यात्रा का वव्य समापन वास्तव में शकारात्मक राजनीती का एक नमूना है जोरने की मनुकामना वाली यह सकारात्मक राजनीती कश्मीर में आकर जब संपन होती है तो पूरे देश और विदेश तक इसका संदेश पहुंचता है इस तरह की यात्राएं अगर हमारे देश की तमाम राजनीतिक पार्टियां नीरंतर करती रहें तो देश में कहीं भी अलगाव वादियों को छिपने की जगह नहीं मिलेगी एक समय था जब लाल चौक पर जंडा पहराना बहुत साहस का काम माना जाता था फिर भी जब जब किसी पार्टि ने लाल चौक पर पहुंचकर जंडा फहराया तब तब इतिहास बना और राष्ट को मजबूती मिले यह तथ बारतिय जंता पाटी भी ज्यादा बेहतर जानती है बहराहाल अब यह एक इतिहास है कि राहुल गांधी के नेत्रित वाली यात्रा एक सो पच्चास दिनों में बारह राज्यों और दो केंदर सासित छेत्रों से गुजरने के बाद जम्मु कस्मीर में शंपन हुई है लगवग 3500 किलो मिटर लंबे पैदल मार्च के विविन पाहलू हैं जिन पर अलग अलग धंग से चर्चा होगी सियासी नजरिये से देखेंगे तो आलोचना के लिए अनेक पहलू मिलेंगे और राष्ट के नजरिये से देखेंगे तो उम्मीद का संचार होगा आलोचकों ने वैसे एक भी मौका जाने नहीं दिया पर लोगों ने राहुल गांधी को कभी धूप में चलते तो कभी बारिस में भीगते और कभी वर्फवारी के बीच देखा है अगर यह यात्रा अपने देश को और करीब से जानने की कोशिस है तो फिर इससे बेहतर कुछ नहीं पर अगर इसका मकसद केवल सियासी है तो इसके असर का पता चुनाओं में ही लगेगा आम लोगों के लिए यही संदेश है कि हमें यात्राओं के दोरान अपने देश को समझना चाहिए यात्रा केवल अपनी खुशी या मनोरंजन के लिए ही नहीं है बलकि भाती-भाती के लोगों से मिलने का अवसर भी है गौर की जिये आदी संकराचार्ज ने यात्राओं से ही इस देश की एक आंतरिक धार्मिक सीमा तै की थी विवेका नन और गांधी जी ने भी अपनी अपनी यात्राओं से ही इस देश को पचाना था इसमें क्या संदेह है कि जो नेता देश को जादा बेहतर जानेगा समझेगा वह स्यासी मोर्चे पर उतना ही काम्याब हो रहेगा अगर इस यात्रा के दोरान एक तालिस हजार रुपिय की टी शर्ट का आरोप लगा तो उस पर दस लाग की सूट की प्रतिक्रिया हुई सियासत में यही होता है जैसी ध्वनी आप उत्पन करते हैं वैसी ही प्रति ध्वनी लोट कर आती है भारत जोरो यात्रा की कुल ध्वनी सकारतमक है इसे आगे भी कठनी और करनी से बल परदान करने के लिए कांगरिस नयताओं को सौक्रिये रहना होगा क्या ऐसी यात्रा से हर सियासी पार्टी को कुछ न कुछ लाभ हो सकता है ऐसी यात्राओं के महत्व को कौन नकार सकता है लाल कृष्ण आडवानी की रथ यात्रा को भला कौन भूल सकता है उस यात्रा ने देश का मिराज बदलने में अपना योगदान दिया था और आज तीन दसक बाद भी उस यात्रा को याद किया जाता है झाल को यात्रा को यात्रा को यात्रा को यात्रा ने देश।